Welcome to RahulPhoto, मैं आपका टीचर राहुल और आज हमारी है इलेवन क्लास type tool की दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हमने type tool and touch type tool देखा था। आज की क्लास में बाकी टूल भी पढ़ेंगे, साथ ही साथ कुछ और चीज़ भी बनाएंगे जो आपको बहुत पसंद आएगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अभी तक हमने इसमें दो टूल पढ़े थे, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। राइट क्लिक करेंगे, अभी तक हमने पढ़ा था type tool and touch type tool. आज हम जो देखेंगे इन टूल को देखेंगे, area type tool, area on path type tool, vertical type tool, vertical area type tool, vertical type on path tool. पहले मैं आपको type tool बता रहा हूँ, जो कि एक न्यूज़पेपर में जिस तरह से लिखा होता है उसी तरह से बता रहा हूँ कैसे होता है। मैं type tool ले रहा हूँ और मैं इसकी अगर अलाइन को इस तरह से ड्रॉ कर दूं, जैसे जो था मैं वैसे डिलीट कर रहा हूँ इसको खाली, और जो मेरे पास पैराग्राफ था वो मैं ले आता हूँ। तो मेरे पास ये जो वेबसाइट थी इसमें मैं पाँच का ले रहा हूँ, ठीक है। मेरे को लाइनिंग जो है पाँच चाहिए और मैं इसको यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है, सिंपल कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ की पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको इस तरह से कर दूँ, क्योंकि इसके दो पार्ट होते थे, अगर मैं इस तरह से कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पे एक सिंबल आ रहा है आपके पास। मैं अगर इसको जूम करूँ तो आपको शायद ही दिखेगा, तो मैं इसको क्या करता हूँ, मैं अपनी स्क्रीन जूम कर देता हूँ। तो ये वाला जो एक रेड पाथ जो होगा वो किस लिए होता है, अगर मैं इसको सीधा सिलेक्शन टूल है, सिलेक्शन टूल पे अगर मैं सिर्फ क्लिक कर देता हूँ लेकर के पाथ पे, इस पे, तो ये क्या करेगा, आपके पास एक और ऑप्शन दे देगा लाइनिंग का। हाँ, इसमें ये कर सकते हैं, या तो मैं इसको क्लिक कर दूँ यहाँ तो ये ऑटोमेटिक रीड कर देगा उतना ही फॉन्ट को, या फिर मैं इसमें एक अपने हिसाब से ड्रॉ कर दूँ लाइन। अच्छा, अब ये होता क्या है, अगर एग्जांपल मान के चलो कि मैंने कुछ लाइन यहाँ से कॉपी करी, इतनी सम कॉपी कर ली और एंटर प्रेस करके एक और, और मैं यहाँ करता हूँ तो बाकी कंटेंट इधर शिफ्ट हो रहा है आपका। अगर मैं डिलीट भी कर रहा हूँ तो भी ये काम करेगा। तो मैगजीन न्यूज़पेपर में वो इसी तरह से कंटेंट बनाया जाता है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि हम किस तरह से अपना मैगजीन का कवर या उसके पेपर हैं वो हम किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं अंदर के, तो वो इस तरह से कुछ होता है। सिर्फ मैंने अभी बताया है, बाकी प्रैक्टिकल आपको इन डिज़ाइन में बिल्कुल करवाऊंगा। तो सिंपल मैं डिलीट कर रहा हूँ।
मैं जा रहा हूँ area type tool. अच्छा, area type tool क्या अगर मैं कहीं भी क्लिक करूँगा तो नहीं करेगा। एरिया के लिए पहले मुझे कुछ बनाना होगा। एग्जाम्पल मैं इलिप्स बना देता हूँ, किसी भी शेप में ले सकते हैं आप। और अगर मैं area type tool लेके आता हूँ और यहाँ जस्ट पाथ पे क्लिक करता हूँ तो क्या होगा, ये ऑटोमेटिक फिल कर देगा उसके अंदर। अब ये बड़ा अजीब सा लग रहा है। अगर मान के चलो मैं इसको इस तरह से भी कर देता हूँ तो ये इस तरह से आ रहा है। तो ये जो लाइन है आप ये कर सकते हो कि इसको सेलेक्ट रखें और जो अपना अलाइन पैनल था वो उसको लिया है। जैसे मेरा अलाइन पैनल ये रहा, मैं इस वाले को पूरा का पूरा कैरेक्टर पैनल को ले लेता हूँ बाहर। साथ ही साथ इसके अंदर ये भी था, मैं फ़िलहाल यही चीज़ ले रहा हूँ। इसको सेंटर अलाइन कर देता हूँ। अब सेंटर लाइन से ये होगा कि आपकी ये सारी चीज़ इस तरह से शो करेगा, या फिर मैं इसको इस तरह से कर दूँ, ठीक है। तो आप कोई भी डिज़ाइन इस तरह से बना सकते हैं, शूज़ हो गया, कोई भी एनीथिंग बना सकते हैं आप। मैं पेन टूल ले लेता हूँ और पेन टूल से मैंने स्टोक ही ओपन करी है, मैं इसको छोटा कर देता हूँ। सिंपल जो भी आपको लगता है वो आप ड्रॉ कर सकते हैं। और मैं area type tool ले रहा हूँ, सीधा मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक इसको फिल कर देगा। तो कोई भी चीज़, हाँ आप ये भी कर सकते हैं, अगर इसकी आ, आपको पाथ हिलानी है तो आप डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लें। देखिए मैं जूम करके और अपनी इस पाथ को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, जूम ही करा हुआ है और इसको भी यहाँ से, तो आप कुछ किसी भी तरह से आकार में इसको सेव करें और चेंज करें, और ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद आता है type on path. Type on path क्या है, एग्जांपल मैं कोई भी एक पेन टूल से बना लेता हूँ चीज़ जो भी, और मैं इसका कलर नन कर रहा हूँ, ठीक है, इस तरह से। अब मैं ये टाइप ऑन पाथ ले रहा हूँ, जैसे अगर मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, एग्जांपल मैं इधर क्लिक करूँ तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक काम करना स्टार्ट करता है। ये इसका एक फ़ायदा होता है। फ़ायदा क्या होता है, अगर मैं मान के चलो इसको सेलेक्ट करा और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ग्राफिक डिज़ाइन।
ठीक, तो इस तरह से ही काम करता है। हाँ, इसका आप ये भी कर सकते हैं कि अपना फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा कर लें। अच्छा, फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा करने के बाद आप ये भी डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे इसको यहाँ रखना है कि कहाँ रखना है। तो डायरेक्ट सिलेक्शन लें, ये वाला जो टूल है इसको यहाँ लेके आए। अब देखिए ये यहाँ तक, इससे आगे नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि ये स्टार्ट पॉइंट को मैं यहाँ ले आता हूँ और ये अब जा सकते हैं। आप थोड़ा और जितना आगे लाएंगे इसको करीब यहाँ, और ये इस तरह से राउंड कर सकते हैं। कहीं भी आपको जहाँ शिफ्ट करना है आप इसको भी ले जा सकते हैं कहीं भी, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं और अगर ये इन पे प्रैक्टिस हो जाए तो अच्छी रहता है। सेम वही है कि वर्टिकल Type tool होता है कि मेरे को कोई चीज़ वर्टिकल में लिखनी है तो मैं जी ग्राफिक लिखूं तो सीधा वर्टिकली लिखा जाएगा, हमें ऐसा नहीं कि एंटर मार के बार बार लिखें, तो ये चीज़ नहीं होती। सेम वही है वर्टि-, वर्टिकल एरिया, तो, तो मैं इसको भी अगर कोई शेप्स ले लेता हूँ और अपना टूल ले लेता हूँ वर्टिकल area type tool. अगर मैं ये क्लिक करूँ यानी कि पाथ पे जाके, तो ये वर्टिकल के हिसाब से काउंट करेगा, ठीक। इसके बाद हमारा वो ये है कि पाथ ऑन, जो भी मैं अगर बनाऊँ पाथ के, मैंने एग्जांपल कुछ इस तरह से भी ड्रॉ कर दी और मैं इसी का वर्टिकल भी ले आता हूँ, तो ये कुछ इस तरह से बनाएगा। वही चीज़ है कि आप इसका पॉइंट यहाँ लेके आएँ और इसको फिर ऊपर ले जाएं कि कहाँ से आपको स्टार्ट करना है और कहाँ से एंड करना है। ये सारी चीज़ इसमें भी होती है। बहुत ईजी है काम करना, आप बस प्रैक्टिस करें इन चीज़ों पे। छोटा सा टूल है लेकिन बहुत काम का है, तो आप बिल्कुल प्रैक्टिस करें। बहुत कुछ बनते हैं, डिज़ाइन भी बनाए जाते हैं इससे। मैगज़ीन में, न्यूज़पेपर में आपने देखा होगा, वो यही चीज़ें हैं सारी। तो चलिए कुछ बनाते हैं। तो बनाने के लिए मैं सिंपल इलिप्स ले रहा हूँ। अच्छा, बना क्या रहा हूँ मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। मैं एक सील्ड बना रहा हूँ, जो हमारी मोहर होती है, मैं उस टाइप की कुछ चीज़ें बना रहा हूँ। तो कैसे बनती है, नॉर्मल मैं इलिप्स ही ले रहा हूँ। मैं इसको सीधा ऑल्टर शिफ्ट से एक इलिप्स का आकार दे रहा हूँ, राउंड ही ले रहा हूँ। अच्छा, मेरे को इसमें ना जिगजैग चाहिए, यानी कि जो सील्ड में आपने देखा होगा कि जिगजैग लाइन होती है यहाँ पे, तो वो मुझे चाहिए। तो मैं इसके लिए, अ, इफ़ेक्ट पैनल में जा रहा हूँ।
इफ़ेक्ट पैनल के में जब ओपन करेंगे, क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आ रहा होगा distort and transform. Distort and transform में जाने के बाद यहाँ लिखा होगा जिगजैग। आप जिगजैग को लेंगे, यहाँ पे कुछ वैल्यू आती है। अगर मैं मान के चलो इसका साइज बढ़ा देता हूँ तो ये कुछ इस तरह से शो करेगा। अच्छा, ये अगर आपके स्क्रीन में ना दिख रहा हो तो प्लीज़ इसका फिर भी ऑन कर लें, फिर भी वे चेक लगा दें। और मैं इसकी वैल्यू और ये कितने चाहिए वो आप देख सकते हैं, कितना ज़्यादा कितना वो, ये हम इसका वो भी डिज़ाइन कुछ इस तरह ही बनते हैं। तो मैं जो इसकी वैल्यू रखना चाह रहा हूँ, मैं रखना चाह रहा हूँ फाइव, और इसकी मैं करीब पंद्रह रखना चाह रहा हूँ। इसको फाइव से भी कम मैं वन पे ही सज वन ही रखूँगा, वन ठीक है। मैंने अपना एक रखा है और इसमें रखा है पंद्रह। अच्छा, इसके बाद आप स्मूथ पे कर लें, तो स्मूथ से क्या होगा कि मेरे थोड़े जो विप्स है वो थोड़े स्मूथ और हो जाएंगे। अगर मैं इसे कर्निंग नहीं चाहिए, मुझे स्मूथनेस चाहिए। स्मूथनेस में थोड़ी और बढ़ा देता हूँ, करीब पंद्रह ही ठीक है मेरा। मैं यहाँ ओके कर रहा हूँ। ओके करने के बाद आप देखें ये बिल्कुल वैसा ही होलोग्राम आ गया जो सील्ड के होते हैं। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखें, जब ये होता है, ये एक सिर्फ पाथ है जो हमारा इलिप्स था। अगर मैं कंट्रोल वाई करूं, कमांड वाई, तो आउटलाइन में जाते हैं, तो सिर्फ वो ये जो इलिप्स है जो मैंने बनाया है, तो मुझे ये वैसा ही चाहिए जैसा मैंने अभी डिज़ाइन करा है इसको जिगजैग। तो उसके लिए क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट में जाएंगे, एक्सपेंड कर देंगे। एक्सपेंड से क्या हुआ कि अब वो ख़त्म होगी पाथ। तो मैं कंट्रोल वाई करूं तो ये वो पाथ है जो जिगजैग बनाई है हमने। कंट्रोल वाई वापिस जा रहा हूँ। अच्छा, ये चीज़ मेरी बनी है। अब मैं इसके अंदर एक इलिप्स और ले रहा हूँ और मैं बिल्कुल सेंटर से ले रहा हूँ, ऑल्टर इससे करीब मैं इतना रखना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं इसमें स्ट्रोक ओपन करूँगा और फिल जो है मैं नन करूँगा। तो जो स्ट्रोक जो है मैं इसका थोड़ा ब्राइट कलर यूज़ कर लेता हूँ करीब ये, और स्ट्रोक मैं ले रहा हूँ करीब तीन परसेंट का, तीन ज़्यादा लग रहा है, मैं दो परसेंट का ही ले रहा हूँ। आप अपने हिसाब से देख लें कि आपको कितना परसेंट चाहिए, उसी हिसाब से ले। तो मैं इसको थोड़ा और छोटा कर रहा हूँ, करीब इतना, ठीक है।
अच्छा, अब मेरे को इसकी कॉपी चाहिए तो मैं कंट्रोल सी करूँगा और कंट्रोल वी करता हूँ तो क्या करेगा, ये जो हमारी पूरी स्क्रीन है ये उसके सेंटर में कॉपी करके देगा हमें। तो मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि इसी के ऊपर आ जाए। तो क्या होगा, कंट्रोल सी और कंट्रोल एफ, उससे क्या होगा, इसी के ऊपर एक पाथ है। अगर मैं शिफ्ट और ऑल्ट से इसका साइज एक साथ छोटा करूं तो ये मेरी पाथ है, ठीक है। तो करीब में ये मुझे चाहिए यहाँ, ठीक है जी। और मैं इसकी भी एक कॉपी करना चाह रहा हूँ, तो मैं फ़िलहाल इसकी कॉपी जो है वो मैं बाहर ले आता हूँ, नहीं इसकी कॉपी मैं बाहर ले आता हूँ। अच्छा, बाहर क्यों ला रहा हूँ वो भी आपको दिख जाएगा। मैं इसमें टेक्स्ट लिखना चाह रहा हूँ, तो कौन सा टूल चलेगा, मेरा चलेगा टाइप ऑन द पाथ। तो ये क्या करेगा, ये इसके अराउंड चलेगा। तो RahulPhoto, अच्छा अब ये उल्टा क्यों आ रहा है? उल्टा इसलिए आ रहा है क्योंकि इसकी पाथ अलग डायरेक्शन में चल रही है, ठीक है। तो मैं इस वाले को उठा के यहाँ ले आता हूँ और इस वाले को मैं करीब यहाँ। अच्छा, अब ये इसका अगर स्मार्ट गाइड ऑन होगा तो हमको गाइड कर देगा कि आपका सेंटर अलाइन हो गया है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ और इसको भी सेंटर कर रहा हूँ करीब यहाँ। और मैं फ़ॉन्ट स्टाइल थोड़ा चेंज कर रहा हूँ, मैं फ़ॉन्ट स्टाइल ये नहीं लगा रहा, मैं कुछ इस हिसाब का फ़ॉन्ट लगाना चाह रहा हूँ, ठीक है। और साइज बहुत बड़ा है, मैं छोटा करना चाह रहा हूँ, इतना बड़ा नहीं चाहिए। हाँ, ये कर सकते हैं, इसको मैं थोड़ा बोल्ड ही रखूँ, ठीक है। सेंटर हो गया जी। अच्छा, इसका जो कलर है वो मैं इससे पिक कर रहा हूँ, आई ड्रॉपर सिंपल। और इन सबको मैं इसको भी यहाँ लेके आ रहा हूँ। देखिए सेंटर हो गया। सेंटर ना पता लगे तो आप इन सबको सेंटर करके देख सकते हैं। अच्छा, ये चीज़ जो है वो मुझे यहाँ चाहिए, ऊपर चाहिए, और थोड़ा सा मुझे लगता है कि मैं टेक्स्ट बड़ा रखूं, करीब इस साइज का। और ये ऊपर चाहिए। अच्छा, जो हमारा कैरेक्टर पैनल है उसे ओपन करके रखें और यहाँ पे आ जाए, यहाँ लिखा है बेस लाइन। तो बेस लाइन में क्या करूँगा, प्लस कर रहा हूँ ऊपर की साइड, ठीक है। तो आप देख लें मेरा एट काफ़ी है, अपने हिसाब से चेक कर लें। मुझे सेम मैं एक कॉपी ये ले रहा हूँ और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ईयर, ईयर 2022। ये मुझे चाहिए कहाँ, यहाँ। अच्छा, ये अब उल्टा आ गया, ये मुझे अंदर चाहिए होगा सीधा करके, तो कुछ इस हिसाब से। तो मैं इसको भी यहाँ ले आता हूँ, सेंटर लाइन कर लें, वो सेफ रहता है। ये वही है कि अब मैं इसको क्या करूँ, मैं इसका जो बेस है वो माइनस करूँगा, यानी कि इस तरह से, ठीक है। तो कितना, सोलह सत्रह काफ़ी है अराउंड, ठीक। ये थोड़ा मेरे को बड़ा लग रहा है तो मैं इसका थोड़ा फ़ॉन्ट साइज एक स्टॉक कम करना चाह रहा हूँ और थोड़ा सा बेस लाइन को अंदर कर देते हैं, ठीक है। अभी तक मेरा यहीं तक बना है, कलर की टेंशन ना लें, अभी सिर्फ बेस ही बनाना है आपको। मैं सिर्फ बेस बना रहा हूँ और मैं यहाँ कुछ डिज़ाइन चाह रहा हूँ। जो पहले हम आपने देखे होंगे स्टार होते हैं, कुछ ना कुछ होता है, तो मैं सिंपल स्टार ही बना रहा हूँ। आपने देखा होगा कि स्टार ही लगे होते हैं। और एक और मैं इसके यहाँ अपोजिट ले रहा हूँ, इन दोनों को ग्रुप कर रहा हूँ। अच्छा, ग्रुप क्यों करा है, जब मैं इन सबको सेंटर अलाइन करूँगा तो वो ऑटोमेटिक सेंटर हो जाएंगे। अनग्रुप से क्या होगा कि वो सेंटर हो ही नहीं पाएंगे, वो इधर उधर भागेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। मैं इसके अंदर कुछ और डिज़ाइन करना चाह रहा हूँ, यानी कि मैं अभी इसकी नहीं है तो मैं इसको यहाँ फिट कर रहा हूँ और इसको भी यहाँ। मैं एक इलिप्स ले रहा हूँ और करीब यहाँ से करीब यहाँ, ठीक है। और मैं इसको बाहर लेके आ रहा हूँ। बाहर कहाँ, मैं आर्ट बोर्ड से या तो बाहर रख दूँ कलर आपको पता लग जाए कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। मैं सिंपल इसको रिवर्स कर रहा हूँ। इसकी स्ट्रोक मैं कम से कम रखना चाह रहा हूँ। मुझे चाहिए रोटेशन टूल, यानी कि मैं आर प्रेस कर रहा हूँ अपना रोटेशन टूल, इस पर ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और यहाँ डाल रहा हूँ सिक्स की वैल्यू, ठीक है, फिर भी ऑफ ऑन, और मैं कंट्रोल डी, कुछ इस हिसाब से आपका डिज़ाइन बनेगा, ठीक। अब इसको क्या करें, मैं बार बार इसको स्ट्रोक छोटा बड़ा करूँगा तो ख़राब होगा, तो मैं पहले स्ट्रोक मेरा यही है और मैं इसको जाके सीधा एक्सपेंड कर रहा हूँ स्ट्रोक के साथ फिल, ठीक है। अब मैं इसको बड़ा छोटा करूँगा तो मेरा ख़राब नहीं होगा चांस। और हाँ, इन सबको पहले ग्रुप कर लें, कंट्रोल जी से ग्रुप कर लें, इसको यहाँ लेके आ जाएं। इन सबको आप अलाइन भी कर सकते हैं। और लग रहा है ये थोड़ा सा और बड़ा होना चाहिए, तो मैं इसको करीब इतना, ठीक है, ठीक है। और मैं एक इलिप्स और ले रहा हूँ बिल्कुल सेंटर से, करीब इस साइज का। इसका कलर भी मैं ब्लैक ही ले रहा हूँ, आई ड्रॉपर सेम ब्लैक लिया है, ठीक है। मैं थोड़ा सा और बड़ा करना चाह रहा हूँ, यस। अपने हिसाब से चेक भी कर सकते हैं, आपको जिस हिसाब से चाहिए। मुझे अभी इतना ही चाहिए। अच्छा, अब इसमें लोगो होना चाहिए, तो लोगो के लिए क्या करें, लोगो के लिए मैं पेन टूल ही बनाऊंगा। पेन टूल जो हमारा इसी का illustrator का हिस्सा है, तो मैं पेन टूल दिखा देता हूँ आपको। जो हमारा डिज़ाइन ये है पेन टूल का, मैं वही डिज़ाइन बना रहा हूँ। कैसे बनाएंगे, कंट्रोल are, मैं रूलर लेके आ रहा हूँ जैसे पहले बताया, कंट्रोल are से सिंपल मैं अभी इसको गाइड को लॉक ही कर देता हूँ और पेन टूल लेके आ रहा हूँ। इसको मैं यहाँ से बंद कर रहा हूँ, खाली यही ले रहा हूँ। जूम कर लेते हैं थोड़ा सा, और मैं सिंपल यहाँ से इतना इतना और इसको स्केप कर रहा हूँ। अच्छा, देख लें कि इसको थोड़ा सा ठीक है। थोड़ा सा ये मुझे लगता है कि अंदर और होना चाहिए। अच्छा, सिंपल मैं वही ले रहा हूँ अपना, इसको रिफ्लेक्ट करने के लिए रिफ्लेक्ट टूल। मैं इसको एक पॉइंट यहाँ लगा रहा हूँ और इसको शिफ्ट और ऑल्ट से उठा करके यहाँ लेके आ रहा हूँ करीब इस साइड का। ये अभी थोड़ा सा मुझे अजीब सा लग रहा है, तो मैं इसकी विड्थ जो है थोड़ी सी बढ़ा रहा हूँ और इसको थोड़ा, ठीक है, और सिंपल। हम्म, अब काफ़ी हद तक बेटर है। इसको सिंपल मैं जॉइन कर रहा हूँ दोनों को, पाथ को राइट क्लिक से जॉइन, और इसको भी मैं जॉइन कर रहा हूँ। इसको मैं बाहर ले आता हूँ। कलर आप अभी जो मर्जी दे दें, ये कलर पिक कर रहा हूँ। इसको स्ट्रोक में नन कर रहा हूँ, सिंपल मैंने नन करा है। अच्छा, बन क्या रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि ये चीज़ जो है थोड़ी सी वो हो, तो मैं सिंपल स्केल टूल से मैं इसको थोड़ा सा डायरेक्ट सिलेक्शन से इन दोनों पाथ को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ करीब इस साइड का, ठीक है जी। सीधा रेक्टेंगल लेके आ रहा हूँ और करीब इस साइड में कलर मैं ब्लैक कर देता हूँ ताकि आपको दिख जाए क्या कर रहा हूँ। इन दोनों को अलाइन करेंगे। मुझे लगता है कि थोड़ा सा और पतला कर देना चाहिए। अलाइन देख लें, ये बाहर है कोई बात नहीं, मुझे अभी वो बाहर ही रहना है। और मैं इसको यहाँ से और एक इलिप्स ले रहा हूँ, इन सबको सेंटर लाइन थोड़ी सी और बड़ी सेंटर लाइन कर लें। और पाथ फाइंडर जो हमारे पास होता है, पाथ फाइंडर से मैं सिंपल इसको सबको सेलेक्ट करके इसको ये कर रहा हूँ, ठीक है, बन गया वहाँ तक। ओके, अब एक रेक्टेंगल और लेंगे जो कि इसके यहाँ का होगा पार्ट।
ओके, लेकिन अभी पूरा नहीं लग रहा मुझे, अधूरा लग रहा है। पेन टूल पेन टूल की तरह दिखना चाहिए क्योंकि उसकी एक पाथ भी होती है, पाथ होनी बहुत ज़रूरी है। तो मैं इलिप्स ही ले रहा हूँ, सर्कल शेप ही काटा है मैंने, और इसका डायरेक्ट सिलेक्शन से मैं जाके ये पाथ रिमूव कर रहा हूँ और इसको मैं रख रहा हूँ अपना स्ट्रोक पे। अच्छा, स्ट्रोक पे क्यों रखा है वो मैं भी आपको दिखाता हूँ। और यहाँ से मैं एक सेंट्रल लाइन खींच रहा हूँ, ठीक है। मैं एक काम करूँ, या तो मैं इसका स्ट्रोक शिफ्ट ये ले लूँ, सेम स्ट्रोक आ जाएगा उसके अंदर दो नंबर का, थोड़ी सी और बस। और यहाँ मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ लगे राउंड, लेकिन ये होना चाहिए फिल, ठीक है। और सेम इसको और इसको थोड़ा सा, और रेक्टेंगल से मैं यहाँ चाह रहा हूँ इस तरह से कुछ, होल्ड प्रेस, थोड़ा सा बड़ा हो गया करीब इस साइड का, और इसकी एक कॉपी यहाँ, शिफ्ट और ऑल्ट से एक यहाँ, ठीक है जी, यहाँ तक बन गया। ये थोड़ा सा मुझे छोटा लग रहा है तो मैं इसका साइज बड़ा कर रहा हूँ और सिंपल मैं इसी को उठा करके यहाँ रख रहा हूँ। तो इन सबको वही एक्सपेंड कर रहा हूँ क्योंकि स्ट्रोक है, गड़बड़ होने के पूरे चांस है। स्ट्रोक टू फिल कन्वर्ट कर दिया। इसको मैं इन सबको ग्रुप कर रहा हूँ कंट्रोल जी, और इसको मैं यहाँ लेके आ रहा हूँ करीब इतना। इसको भी मैं ग्रुप कर रहा हूँ इसके हिसाब से ताकि उसकी उसकी अलाइनमेंट रहे, और करीब ये हो गया। तो मैं इन सबको ग्रुप कर देता हूँ और इसको मैं ले आता हूँ यहाँ। अब मैं चाहे तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर और इन सबको मैं कर दूँ सेंटर अलाइन, तो हमारा ये लोगो बन। हाँ, अब आप इसके अंदर जो है वो कलर दे सकते हैं जो भी आपको लग रहा है कि मुझे लग रहा है कि इसका जो कलर होना चाहिए डार्क ब्राउन होना चाहिए, तो मैं डार्क ब्राउन ले लेता हूँ। सेम यही आई ड्रॉपर से कलर फिल कर रहा हूँ। आप चाहे तो आप इसका कलर ब्लैक करें, जो मर्जी करें। तो ये आपको क्लास समझ में आई होगी कि हम किस तरह से type tool से एंड एरिया पार्ट टूल से भी काम कर सकते हैं, किस तरह से चीज़ें बनाई जाती है। नॉर्मल है, हम एक सील्ड को किस तरह से बना सकते हैं। सिर्फ पहले आप बेस लाइन ही बनाएं, फिर कलर फिल करें, क्योंकि अगर हम डायरेक्टली कलर पे बनाएंगे फिर हम बार बार कंफ्यूज होते रहेंगे कि ये अच्छा नहीं लग रहा, ये ख़राब लग रहा है। सिंपल है कि आप पहले एक बेसिक बेस कलर लें, उसके बाद आप बाद में इंक्रीज़ करें जब आपका सारा कंप्लीट हो जाए प्रोजेक्ट, उसके बाद ही आप आगे कलर ही फिल करें। आई होप आपको ये क्लास पसंद आई होगी। पसंद आई प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें, और जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.